गज्ट अफ्टुनूट दीवाइड में नियुकर नीचलगे आ किम्पौूण इसमिन जैसे किया होता है यह अपने उड़ा बोलते है रेसीम बोलते हैं ठीक है और यहाँ पे arrangement जो है किसका हमारे panicle का वो क्या होगा रेसीम का ही arrangement होगा लेकिन किस manner में रेसीमूस manner में ठीक है जैसे हम क्या बोलेंगे इगविया में यह present होता है panicle क्या होता है यह वो compound raceme है यहाँ पे raceme अरेंज होते हैं raceme में ठीक है उसको हम क्या बोलते हैं panicle बोलते हैं ऐसे ही दूसरा इसमें आता है compound corum क्या होता है compound corum किस family में होता है यह cruciferi में present होता है families आपको आगे आगे पढ़ना है यह किस में होता है यहाँ पे flowers जो होते हैं undeveloped होते हैं ठीक है corum में क्या होता है यहाँ पे corum में equivalent pedicel की नहीं होती है ठीक है और यहाँ पे जो flower बनते हैं वो undeveloped होते हैं ऐसे ही compound umbell जो होता है यह किस में होता है यह family umbelly fairy में आता है compound umbell में क्या होता है umbells जो होते हैं ओक अक यूहां होता है इके मेर्यमेंजुआ हो्ता है आक वालन्गे पेड़िशें की तुलाएं। compound umbells जहां होता है जहां पर umbells जो होता है एक ही originating point यहां पर जहां से यहां से सारे floor equal Decoles के present होंगे उसको हम क्या बोलते है compound umbell जैसे आप carrot में देखेंगे ऐसे ही compound spike क्या होता है इसको हम spike का और स्पाइक लेड्स बोलता है यहां पे फैलॉर्स जो होता है वो ससाईल होता है उन में पैडिसल्थ नहीं होता है ससाईल फैल nggak komm sickness आपको ही हम स्पाइक इस लेड़ बोलते हैं यह कहा पर प्रेज्च उते हैं main axis पे present होती है for example अगर हम wheat, rice, barley देखेंगे, oats देखेंगे उन सब में ये present होता है क्या compound spike आप क्या अधर रखोगे compound spike में क्या होता है spike let's spike let's means जिसमें sysile flowers, flowers जिनकी branch नहीं होते हैं वो present होते है main axis पे, देखें ये ये सारे flowers जो है ये sysile हैं इन में क्या होता है इन में decentral नहीं होते हैं और इसे सारे किस में present है main axis पे present है इसको हम compound spike बोलते हैं ठीक है, ऐसे ही compound head ये compound capitulum head case of heads भी बोल सकते है tax of Dracula भी बोल सकते हैं यहां क्या होता है kbh kbh small head जो होते हैं वो ही large head बनाते हैं हैं आप निकल भी पड़ा था कैपी जो लए में दो तरह के फ्लोरेट होता है दो तरह मैं तो रहे फ्लोरेट होते हैं फ्लोरा स्ट वाले होता है यहां पर क्या होता है इन प्लांट में जो हेड होते हैं वो छोटे होते हैं और सिंगल फलार के होते हैं और वो एक बिग कंपाउंड हेड बनाते हैं छोटे छोटे हेड जो है वो लार्ज हेड बनाते हैं यह देखें यह कंपाउंड यह फैमली कंपोजिती में आती हैं यह चोटे छोटे हेड जो है छोटे छोटे कैपी चोल हम बोलते हैं ऐसे ही एक और होती है इसम्हें प्रेज़न कमपाउंच सपेडिक्स क्या होता है इसको हम सपेडिक्स और सपेडिसीस बोल सकते हैं यहां पह czyn final बोलता है वह ब्रांच में प्रेजन होती है किस मैनर में? वो cover होता है, एक single spot से present cover होता है जैसे कुछ सी family आती है पाप में इसी आती है, ठीक है आप क्या बोल सकते हो compound spedics में क्या होता है यहाँ पे main pedancle जो है वो branch होती है rissimus manner में present होती हार एक branch में sysile और unisex unisexual या तो male flowers होंगे या तो female flowers present होंगे और यहाँ पे एक ही single spot present होता है, ठीक है यह देखे, एक single ली बड़ा present होता है यहाँ पाप में देखते हैं कि यहाँ पे main axis जो है, वो किस से बरी होती है flower से बरी होती है, ठीक है ना, यह main axis है वहाँ पे ही एक बड़ा ही sheet होता है जिसको आप सपाथ बोलता है उसकी बीज में यह axis present होते है जिन में क्या present होते है यही से style flowers present होते है जो कि यहाँ तो unisexual होते है unisexual होते है ठीक है ना, आप सी इतना ही याद रखेंगी racimus inflorescence में आपने का simple racimus बड़ा था जिसमें यह racimumumumble बड़ा था आज हम दें compound racimus inflorescence में panicle क्या होता है compound corumbumble capitulum spike यह साब present होता है ठीक है, panicle में क्या होता है यहाँ पर racimus जो होता है, वो racimus manner में present होंगे racimus क्या होता है जो equivalent के predisels main axis भी present होते हैं इसे ही दूसरा corumbum क्या होता है compound corumbum क्या होता है यहाँ पर flowers undeveloped रहते हैं हम यह बोल सकते हैं corumb of corumbum वो क्या होता है एक तो यहाँ पर क्या होता है जो base pepaticle होता है वो बड़ा होता है और apex pepaticle छोटा होता है ठीक है, पिर ऐसे ही आगे base की rebranching होती है उस पे भी यही हिसाब होता है जो base पे paticle होता है वो बड़ा होता है और जो tip के पास paticle होता है flower होता है वो young होता है छोटा होता है ठीक है ना उसका pedicel छोटा होता है उसको हम काम पा कोड़ेंग बोलते और फ्लार जो होते हैं वो अनडेवल проблем ठोटे हैं ऐसे ही आपने फिर आपड़ है ergए अमभी में घृता है यह में एक्सिस पर अब canyon प्रिजिंट होते हैं एक ही में एक्सिस होते हैं सब एक flowers होते हैं, mean axis पे present होते हैं, ये दिखूँ से साइल, flowers सारे एक axis पे present होते हैं, इसको हम compound spike बोलते हैं, ऐसे ही compound head जो होता है, small head मिलके, small flowers मिलके, एक bigger head बनाते हैं, ठीक है न, उसको हम क्या बोलते हैं, compound capuchulum ठीक है, हम क्या बोलते हैं, इसको compound capuchulum बोलते हैं, ऐसे compound spedics में क्या होते हैं, इसको भी हम spedics, spedices बोलते हैं, mean axis होते हैं, वो racimos manner में branch होती है, और हर एक branch में से style unisexual flower present होते हैं, यही whole branch structure जो होते हैं, इन में एक ही बड़ा single path होता है, जो इसको बाहर से cover करता है, ठीक ह और यह क्या होता है, यह compound spedics form करता है, जो कि हम किसमें देखते हैं, पाम में देखते हैं, ठीक है, next time कल पढ़ेंगे, thank you